गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम नोटिस के बारे में पढ़ेंगे। नोटिस को सही फॉर्मेट से कैसे लिखा जाता है, नोटिस किसे कहते हैं और नोटिस में हम फुल मार्क्स कैसे लेके आए। नोटिस में फुल मार्क्स लाने के लिए हमें इसके सही फॉर्मेट का पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं नोटिस कहते किसे हैं। Notice, it is a piece of information for a particular group of people, for a specific group of people. इसका क्या मतलब है कि किसी, मान लो कोई ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे स्कूल है, तो स्कूल में जितने भी स्टूडेंट्स या टीचर्स हैं वो उन सब के ग्रुप को हम क्या कहेंगे, स्पेसिफिक ग्रुप। नोटिस जो होता है किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए होता है, किसी मेनली ये स्कूल और कॉलेजेस के लिए यूज किया जाता है नोटिस। नोटिस में क्या होता है, नोटिस क्या है, ये है, मतलब नोटिस में कौन कौन सी इंफॉर्मेशन हम दे सकते हैं। It may be about an event, मतलब इसमें हम किसी इवेंट के बारे में बता सकते हैं। इवेंट से हमारा क्या मतलब है, कोई भी फंक्शन हो रहा होता है, जैसे फेयरवेल फंक्शन है मान लो, तो उसके बारे में जानकारी दे सकते हैं। और नोटिस के बारे नोटिस जो है किसी एग्जीबिशन के बारे में हो सकता है। एग्जीबिशन से हमारा क्या मतलब है, कोई प्रदर्शनी हो सकती है, जैसे साइंस की एग्जीबिशन हो सकती है। या नोटिस हमारा क्या हो सकता है, अबाउट इनॉग्रेशन। इनॉग्रेशन से हमारा क्या मतलब है, कोई उद्घाटन, मान लो अपने स्कूल में कोई नई बिल्डिंग बनी है या कोई नई चीज आई है तो उसका हम इनॉग्रेशन करते हैं, तो इसके बारे में नोटिस हो सकता है। या नोटिस जो है टूर के बारे में हो सकता है, अपने स्कूल का मान लो टूर जा रहा है तो उसको भी हमें सभी स्टूडेंट्स को अलग-अलग ना बताना पड़े, क्या करते हैं हम नोटिस बोर्ड पे इंफॉर्मेशन डाल देते हैं। या अबाउट लॉस्ट एंड फाउंड, मान लो किसी बच्चे का कुछ गुम हो गया है, पेंसिल गुम हो गया है, टिफिन गुम हो गया है, तो उसको हम डिस्प्ले बोर्ड पे, नोटिस बोर्ड पे लगा देंगे, तो उसे हम क्या कहते हैं, नोटिस।
सबसे पहले रेक्टेंगुलर बॉक्स बना लो। नोटिस को रेक्टेंगुलर बॉक्स में लिखा जाता है, जैसे कि ये रहा, ये मैंने यानी कि आउटलाइन कर लो। अब नोटिस में अब नोटिस में क्या क्या ज़रूरी है लिखना, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए नोटिस में सिर्फ रेलिवेंट बातें ही आती हैं, क्या लिखना है और क्या नहीं, ये सिर्फ रेलिवेंट बातें लिखेंगे, एक्स्ट्रा नहीं लिखेंगे। ये पैराग्राफ नहीं है कि जिसमें कुछ भी लिखते जाएंगे। इसमें इसका एक फॉर्मेट होता है जो मैं अभी आपको बताती हूँ।
सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यानी जैसे नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में क्या आ जाएगा, जैसे अपने स्कूल का नाम है government, government girls senior secondary school Karotha, लेकिन ये सारे के सारे क्या होंगे? कैपिटल लेटर्स में। किसमें होंगे? कैपिटल लेटर्स में। कैपिटल लेटर्स मतलब बड़े बड़े अक्षरों में, जिसको हम बड़े अक्षर कहते हैं। उसके बाद हम एक लाइन छोड़ देंगे, यहाँ पे एक लाइन छोड़ देंगे। फिर हम क्या लिखेंगे? नोटिस। नोटिस को भी कैपिटल लेटर्स में ही लिखना है। उसके बाद लेफ्ट हैंड कॉर्नर में यहाँ हम लिखेंगे डेट। डेट को लिखने का फॉर्मेट होता है, दो फॉर्मेट हैं। ये, ये देखो इधर मैंने बता रखा है, डेट को हम टू फॉर्मेट्स में लिखते हैं। चाहे तो हम क्या लिख देंगे, ट्वेंटियथ मई टू थाउजेंड ट्वेंटी, यहाँ हमने कोमा नहीं लगाया है मई के बाद। या दूसरा फॉर्मेट क्या है, मई ट्वेंटी कोमा टू थाउजेंड ट्वेंटी। कोई सा भी फॉर्मेट आप यूज कर सकते हो इसमें से, जो आपको अच्छा लगे वो फॉर्मेट यूज करो। और हम उसे कहाँ लिखेंगे, डेट पे लिखेंगे उसे हम। फिर उसके बाद हम क्या लिखेंगे, टॉपिक। टॉपिक हमारा जो जैसे यहाँ एग्जाम्पल के लिए समझाने के लिए मैं क्या ले लेती हूँ, लॉस्ट एंड फाउंड। इसे भी कैपिटल लेटर्स में ही लिखेंगे। इस टॉपिक को भी हम क्या करेंगे, कैपिटल लेटर्स यानी कि बड़े अक्षरों में लिखेंगे। अब इतना हो, ये जो है इसके अलग से मार्क्स होते हैं, रेक्टेंगुलर बॉक्स के, टॉपिक के, नोटिस लिखने के, डेट लिखने के, इसके अलग से मार्क्स हैं, इसीलिए हमें फुल मार्क्स नहीं मिल पाते, हम इसमें गलती कर जाते हैं। अब जो रह गया वो है हमारा बॉडी, जो मेन चीज़ है वो रह गया बॉडी या कंटेंट, यानी कि हमें क्या देना है नोटिस में। सबसे पहले हम क्या देंगे, व्हाट इन्फॉर्मेशन, यानी कि हमें इन्फॉर्म क्या करना है वो देंगे। सिर्फ रेलिवेंट, मैंने कहा रेलिवेंट देना है, थोड़ा लिखना है। मोस्टली जो नोटिस होता है वो फोर्टी टू फिफ्टी वर्ड्स का होता है। आइडियल समथिंग फिफ्टी टाइप, फिफ्टी वर्ड्स आप लिख दो। मेंशन होता है क्वेश्चन में, फोर्टी वर्ड्स में लिखो, फिफ्टी में लिखो, लेकिन एक आइडियल नोटिस जो होता है वो फिफ्टी वर्ड्स का होता है। व्हाट इन्फॉर्मेशन यानी कि आप क्या इन्फॉर्म करना चाहते हो। फिर जैसे यहाँ पे हमारा जो है बैग गुम हो गया है तो हम किसके बारे में बताएंगे, पेन, मान लो पेन गुम हो गया तो हम क्या बताएंगे कि भाई we have lost our pen. फिर क्या बताएंगे कहाँ गुम हो गया, तो वेयर, कहाँ गुम हो गया, somewhere in the play ground या समवेयर इन द स्कूल, कहीं भी बता दो जहाँ भी आपको लगता है पेन गुम हो गया। फिर कब, व्हेन, आपका पेन किस टाइम गुम हुआ है। फिर क्या बताएँगे? विच कलर, यानी कि पेन जो था वो कौन सी कंपनी का था, किस कलर का था, ये इंफॉर्मेशन देंगे। उसके बाद हम क्या बताएँगे? टू हुम, यानी कि अगर किसी को मिल भी जाता है तो वो पेन को किसे दें, ये सब लिखना है। बस छोटे छोटे अक्षरों में, यानी कि थोड़ा बहुत ज़्यादा बढ़ा के नहीं लिखना है इसको। ये हमारा हो गया नोटिस। उसके बाद हम क्या करेंगे? सिग्नेचर, नेम, डेजिग्नेशन। डेजिग्नेशन का मतलब होता है रोल नंबर लिख सकते हो आप, जो क्लास के मॉनिटर हो वो लिख सकते हो। सिग्नेचर करेंगे, फिर अपना नाम लिखेंगे, उसके बाद क्लास रोल नंबर वगैरह, या आप कॉलेज के सेक्रेटरी हो, अपनी क्लास के मॉनिटर हो तो वो लिख सकते हो, जिस भी क्लास के हो। ये हमारा हो गया नोटिस।